बिसाण दोगों किनारे में वह कोई न कोई ट्रेप क्राप लगाएं जैसे जुआर है बाजरा है मक्का या बेबी कार्ण है जून से सितंबर के महीने में जब हुमिटी बढ़ जाती है उस समय हम नीम आयल का 3 मिलीटर मातरा को एक लीटर जल में घोल के छिड़काव करें 15 दिन के अंतराल पर अगली बार हम इमिडियो क्लोरापीड जैसे रसायन का प्रयोग करते हैं जिसकी एक मिलीटर मातरा 3 लीटर जल में घोल कर छिड़काव करें और ये 15-20 दिन के अंतराल पर करें अब हम आते हैं दूसरे विशाण दोग की तरफ जिसको कहते हैं पपाया रिंग स्पाट वाइलस जो दुनिया में सबसे खतरनाक विशाण दोग है और बहुत तेजी से फैलता है इसको फैलाने वाला माहू है हम जानते हैं कि माहू का दो मौसम बहुत ही खतरनाक होता है ए इसमें हमें ध्यान देने की ये बात है कि हम सुरू से ही जो कार्वनिक खादे हैं आर्गनिक सप्लीमेंट जिसे हम कहते हैं जैसे ट्राइकोडर्मा है या आपका वर्मी कंपोस्ट है सडी गोबर की खाद है इसकी मातरा को अच्छे से प्रयोग करें नरसरी से लेके जब उ जहना आवस्यक है क्योंकि पपीता एक ऐसा पौदा है जिसमें अगर आप ज्यादा कीट नासी का यारसायन का प्रयोग करेंगे तो उसमें फाइटो टॉक्सिटी मतलब पत्ते खुद ही जलने सुरू हो जाते हैं यलो इस्टिकी ट्रैप होता है जिसका प्रयोग हम लोग क करें एक सेप में आता आकार में आता है जिसमें वो फिर अंदर के हिस्से में जाके कीट फंसते हैं उनका प्रयोग करें अब आते हैं हम तीसरी बीबारी की तरफ जो अधिक पानी और अधिक तापक्रम के चलते होता है यह फफूद जनित रोग है इसके लिए आवस्यक है क तो कम से कम 20 ग्राम ट्राइकोडर्मा का प्रयोग वो उसके गड़े में सड़ी गोबर की खात के साथ करें रोपाई से एक सब्ता पहले दूसरा कभी ऐसे किसी खेत का चुनाओ ना करें इसमें पानी रुखता हो जब भी मल्चिंग करें तो ध्यान दें कि नीचे का तापक प्राइब करती है तो इस फफूद का जो इंफेक्शन है वो स्टेम पे होता जिसे हम कॉलर राट कहते हैं और कई जगा जब पुराने पहुदे होंगे जो एक साल पुराने पहुदे होंगे उसमें फुट राठ होता है रोप थाम करने का तरीका यह है कि आप कापर अक्ष प्लड का पेस्ट बनाके तने के जो निचला हिस्सा है 15 सेंटीमीटर या जहां जहां आपको दिखाई पड़ता है कि यहां पर समस्या आ रही है उसके उपर उसका लेप लगा दें चोती समस्या आजकल जो दिखाई पड़ती है फूल का या जिसमें अंडा से पहले से लग होता है फलनुमाकार होता है उसका जो इंड होता है इस्टिगमा पर वहां पर दखेंगे कई बार आपको हलकी सी सडन होगी पीला पन होता गिर जाता है इस समस्या से बचने का तरीका यह है कि ऐसे मौसम में खास करके अगस्त और सितंबर के महिने में आप एक से दो छुड करेंगे वॉरान के साथ हो इसके साथ में बॉबश्टीन की एक ग्राम मात्रा का प्रत लीठर में मिला कर चिड़काओ करें अगर आपके पास यह प्रेयोग आप 10 PPM की दर से बॉपीस्टीन प्रत लीटर के हिसाब से भी लाकर चिड़काओ करेंगे